व्यूअर्स, आज से हम एक नया सी, नई सीरीज़ शुरू करने जा रहे हैं। इस सीरीज़ के अंदर हम ये देखेंगे कि हमें A.M.U के सिक्स्थ क्लास के एंट्रेंस को किस तरीके से क्रैक करना है, ठीक है। क्या हमारी स्ट्रैटेजी होनी चाहिए, क्या प्लानिंग होनी चाहिए और कैसे हमें टॉपिक वाइज चीज़ों को पढ़ना है, ठीक है। तो आ, सबसे पहले A.M.U का जो एंट्रेंस है सिक्स क्लास का, वो वैसे तो इतना डिफ़िकल्ट नहीं है, बट इसमें कंपटीशन लेवल बहुत ज़्यादा है। थाउजेंड्स ऑफ स्टूडेंट्स इसके लिए कम्पीट करते हैं एवरी सिंगल ईयर। एंड इसका इवैल्यूएशन का जो तरीका है, यानी स्टूडेंट्स को नापने का जो तरीका है कि स्टूडेंट्स कौन ज़्यादा बेटर है, वो थोड़ा स्टेप वाइज है, तो उसे समझना भी ज़रूरी है। और अगर कोई भी इंसान उस सब चीज़ों को समझ कर अपनी प्रिपरेशन करेगा तो ऑब्वियसली उसका एडमिशन हो जाएगा। बट हम कहीं ना कहीं छोटी चीज़, छोटी छोटी चीज़ें जो हमें पता नहीं होती हैं, हम स्टूडेंट तो अच्छे होते हैं बट हम उन पे ध्यान नहीं दे पाते, इसलिए हमारा एडमिशन नहीं हो पाता है। सो इन दिस चैनल, क्योंकि मैं खुद एक A.M.U की स्टूडेंट हूँ, तो I will help you that how you should prepare, ठीक है। आपको कैसे तैयारी करनी है, छोटी छोटी चीज़ें हैं जिनसे आपकी प्रिपरेशन बहुत स्ट्रॉन्ग हो जाएगी and certainly you will score a very high rank in the AMU class six entrance. So सबसे पहले, क्योंकि हमें A.M.U का सिक्स क्लास का एंट्रेंस क्रैक करना है, तो हमें ये समझना है कि ऐसी कौन सी चीज़ें हैं जो इम्पॉर्टेंट है हमारे लिए जानना, ठीक। बिल्कुल बेसिक चीज़ें, बिल्कुल बेसिक बेसिक, ठीक है। सबसे पहली चीज़ है आपकी एज लिमिट, आपकी उम्र। आपकी उम्र जो है वो 10 से 12 साल के बीच है तो आप इस टेस्ट को दे सकते हैं, ठीक है। टेस्ट के टाइम पर अगर आपकी उम्र 10 साल से 12 साल के बीच है तो आप इस टेस्ट को दे सकते हैं। दूसरी चीज़ है इसका इवैल्यूएशन का तरीका, यानी टेस्ट लेने का तरीका। A.M.U का जो सिक्स क्लास के लिए जो तरीका है वो ये है कि पहले एक रिटन टेस्ट होता है, रिटन टेस्ट ऑब्जेक्टिव टाइप होता है, ठीक है। उसमें क्वेश्चंस आते हैं और आपको बहुत सारे स्टूडेंट्स उसके लिए कम्पीट करते हैं, thousands of student. But written test में क्वालिफाई करते करने के बाद कुछ स्टूडेंट जो हैं वो इंटरव्यू के लिए जाते हैं, ठीक है। सो इंटरव्यू सब बच्चों का नहीं होता, बल्कि कुछ बच्चों का होता है, ठीक है, जो क्वालिफाई करते हैं रिटन टेस्ट को, ठीक है। तो uh, इसके बाद जो रिटन टेस्ट है वो होता है 85 मार्क्स का, ठीक, और 15 मार्क्स का होता है इंटरव्यू। अब ये इंटरव्यू और रिटन टेस्ट को आपको कैसे इसको प्रिपेयर करना है, इसकी तो हम फर्दर अगले वीडियोस में बात करेंगे। But first thing is that कि अगर आप इसको प्रिपेयर करना चाहते हैं तो आपको ये पता होना चाहिए कि ये किस तरीके से क्वेश्चंस आते हैं, ठीक है, किस टॉपिक से कितने क्वेश्चन आ सकते हैं, हमें किस टॉपिक को कितना टाइम देना है और क्या वाकई इसकी प्रिपरेशन करना इतना मुश्किल है? बिल्कुल मुश्किल नहीं है। बस छोटी छोटी चीज़ों पे अगर आप फोकस करें, आप तीन महीने लग के डे बाय डे सिर्फ दस मिनट बीस मिनट आप दें, ठीक है, आप वीडियो देखें एक, तो दैट विल बी सफिशेंट. इसके अलावा एक और चीज़ है कि जो टेस्ट पेपर्स होते हैं, जो पुराने A.M.U के टेस्ट पेपर्स होते हैं, हमें उन्हें उनको समझना ज़रूरी होता है कि A.M.U क्वेश्चन पूछती कैसे है, ठीक है, आपसे उसको सवाल करना है तो वो किस तरीके से क्वेश्चन पूछती है, तो आपको इसके लिए उनको समझना ज़रूरी है। तो उसका भी हम जो जैसे वीकली एक बार हम एक पेपर सॉल्व किया करेंगे, ठीक है, एवरी सेवेंथ डे, हर सातवें दिन हम एक A.M.U का जो लास्ट ईयर आया हुआ पेपर है उसको पूरी तरह सॉल्व करेंगे, ठीक है, शुरू से आखिर तक। सो, अगर आप इस जर्नी को शुरू करना चाहते हैं, सिक्स एंट्रेंस को क्रैक करना चाहते हैं, तो आप प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें, ठीक है, ताकि एक के बाद एक डे बाय डे आप चैनल चैनल पे आने वाली वीडियोस को देख सकें, ठीक है। और हर वीडियो जो है वो ज़्यादा लंबी नहीं होगी, छोटी वीडियो होगी, प्रिसाइज होगी, क्योंकि इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन पूछने का तरीका, इंपॉर्टेंट टॉपिक, मतलब अब आप हर टॉपिक को अगर टाइम देंगे तो उससे क्या होगा, जो आपकी मेन चीज़ है जैसे लैंग्वेज है, A.M.U लैंग्वेज पे बहुत फोकस करता है, ठीक है, यानी कि उर्दू, हिंदी और इंग्लिश पर बहुत फोकस करता है। अगर आपकी ये पोर्शन स्ट्रॉन्ग नहीं है और आपको लगता है कि आपकी मैथ्स बहुत स्ट्रॉन्ग है और आप मैथ्स के बेसिस पे क्रैक कर लेंगे, तो ऐसा नहीं है। लैंग्वेज पोर्शन का भी स्ट्रॉन्ग होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो इसी तरीके से यही छोटी छोटी बातें हम आगे आने वाले वीडियोज़ में करेंगे। आज है हमारा डे वन, तो आज सबसे पहले मैं आपको एक प्रैक्टिस टेस्ट दिखाना चाहती हूँ, पूरी वीडियो अगर आप देखना चाहें नेक्स्ट वीडियो, जिसके अंदर हम एक प्रैक्टिस टेस्ट को शुरू से आखिर तक सॉल्व करेंगे, यानी पिछले साल A.M.U में आए हुए एक पेपर को पूरी तरह सॉल्व करेंगे और आप उसके थ्रू ये देख सकते हैं कि आपका प्रिपरेशन लेवल कहाँ है, आप इसमें से कितने क्वेश्चंस कर पा रहे हैं, कितने नहीं कर पा रहे हैं, जिससे आपको एक अंदाज़ा हो जाए कि आपको अभी कितना एफर्ट डालने की ज़रूरत है। So thanks for watching this video, and अगर आप इस जर्नी को शुरू करना चाहते हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और इस आ, मेरे साथ जुड़ें, and thank you very much. और अगर आपको कोई भी क्वेरी है related to the test, related to how to study, तो आप कमेंट सेक्शन में अपनी क्वेरी लिख सकते हैं, जिससे I must answer you, okay.